आज मैं आपको इंस्टेंट टेस्टी और सुपर इजी अचार बनाने की रेसिपी बताने वाली हूँ, जो बहुत ज़्यादा हटके है नॉर्मल अचार से। ये अचार अगर आप पहली बार भी बना रहे हैं, तब भी एकदम परफेक्ट बनेगी। साथ ही मैं कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊँगी जिससे आपका अचार ख़राब नहीं होगा, पूरे साल भर तक ये टिका रहेगा। ये अचार जितना टेस्टी है, उतना ही ईजी बनाने में। तो चलिए let's start. Hello friends and welcome back to my channel. आज से पहले ऐसी अचार की रेसिपी आपने कहीं नहीं देखी होगी। फ्रेंड्स, ये जो अचार की रेसिपी है, इसके लिए ना ही आपको कैरी को कट करना है, इसको एकदम डिफरेंट स्टाइल से हम बनाने वाले हैं, तो वीडियो को छोड़िएगा नहीं। इसके साथ ही मैं इसमें हरी मिर्च का भी यूज़ करने वाली हूँ। छः से सात हरी मिर्च ले लें, तीखी वाली ले ले या आप कम तीखी ले ले, कोई भी ले सकते हैं। दोनों को पहले अच्छी तरह से मैंने वॉश कर लिया था, फिर सूखने के बाद इसका जो मिर्ची का गंठल है वो मैंने हटाया है। बिल्कुल भी आप पहले गंठल हटाने के बाद धोइएगा नहीं, अदरवाइज मिर्ची में पानी भर जाएगा। चलिए इसका मसाला सबसे पहले बनाना शुरू करते हैं। तो पैन में मैंने वन टेबल स्पून मेथी दाना लिया है। तो सारे जो मसाले हैं मैं टेबल स्पून के हिसाब से ही ले रही हूँ। आधा किलो जो कैरी है उसके लिए ये मसाला बनाना बता रही हूँ। तो यहाँ मैं इसे सिर्फ और सिर्फ दो मिनट के लिए धीमी आंच पे रोस्ट करूँगी। फ्रेंड्स, मसाले को हमें ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, इससे अचार का जो टेस्ट है वो ख़राब हो सकता है। दो मिनट रोस्ट होने के बाद इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून ही सौंफ। जी हाँ फ्रेंड्स, सौंफ डाल दें और सौंफ डालने के बाद सिर्फ एक मिनट आपको इसको रोस्ट करना है। तो टोटल हो गया सिर्फ तीन मिनट का टाइम। तो एक मिनट रोस्ट होने के बाद फ्रेंड्स हमें क्या करना है, हमें जो गैस है उसको ऑफ कर लेना है। और अब हम इसमें डालेंगे राई की दाल, सरसों की जो दाल आती है, टू टेबल स्पून मैंने इसमें डाली है। सेम वही स्पून लिया है जो स्पून से हमने मेथी दाना और सौंफ ली थी। तो दो टेबल स्पून मैंने यहाँ राई की दाल ले ली है। अगर आपको पीली सरसों मिल रही है, ये नहीं मिल रहा है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। इसको आप ठंडा होने देते हैं, एक प्लेट में तुरंत ही ट्रांसफ़र कर ले। और जब भी आप सरसों डालें यानी राई की दाल डालें, उसके पहले आप गैस को ऑफ कर ले, अदरवाइज़ ज़्यादा कड़वा हो जाता है। अब चलिए ये जो भाग है ऊपर का, इसे हम हटा देंगे और इसको छील लेंगे। एकदम अच्छी कड़क हमें कैरी लेनी है फ्रेंड्स, बिल्कुल भी पकी नहीं होनी चाहिए, पक जाती है, थोड़ी सी भी येलो होती है तो फ्रेंड्स हमारा जो अचार है वो जल्दी ख़राब होने के चांसेस हो जाते हैं। तो सारी टिप्स आपको बताते जा रही हूँ। सबसे पहले जो वॉश कर लिया था उसको सूखने के बाद ही आपको कैरी को इस तरह से छील लेना है और एकदम अच्छी कड़क कच्ची कैरी ही लेनी है। तो दोनों कैरी को इस तरह से ऊपर का भाग हटा के इसको आपको छील लेना है। देखिए कैरी का कलर देख के आपको समझ में आ रहा होगा कितनी टाइट है, कितनी कड़क है, बिल्कुल भी नरम नहीं है। इस तरह से आप इसको छील लें।
साथ ही में इसमें जो हम मिर्च डाल रहे हैं ये ऑप्शनल है, बट डालेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। तो यहाँ मैंने दोनों कैरी को छील लिया है। अब इसको हम कट नहीं करने वाले हैं, हम इसको ग्रेट करने वाले हैं। तो बड़ा जो ग्रेटर का पार्ट होता है इससे ही मैं ग्रेट करने वाली हूँ। बहुत छोटे करेंगे तो इसके लच्छे एकदम गल जाएंगे, फिर मज़ा नहीं आएगा फ्रेंड्स। तो बड़े ग्रेटर से आप इसको ग्रेट कर लें। कट करके तो हमेशा ही बनाते हैं, इस बार कुछ अलग, कुछ डिफरेंट स्टाइल का बना के देखें तो इससे क्या होगा, जो बड़े लोग हैं, जो बुज़ुर्ग हैं, जिसे थोड़ा बहुत अचार खाना पसंद है, वो भी आराम से इसे खा सकेंगे। उन्हें कुछ चबाने की, कुछ कट करने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। इतना अच्छा और टेस्टी और डिफरेंट स्टाइल का ये अचार है। तो चलिए इसको सबसे पहले कद्दूकस कर लेती हूँ और लंबे लंबे लच्छे करने के लिए आपको इस तरह से इसको करना है। ये देखिए, एक ही डायरेक्शन में पूरा ऊपर से नीचे तक आप लेके जाएं। ये देखिए, और जो मसाला मैं बता रही हूँ फ्रेंड्स, उसको भी आप कैसे स्टोर कर सकते हैं, कैसे आप डिफरेंट वे में इंस्टेंट अचार के लिए उसे यूज़ कर सकते हैं, ये भी आपको बताऊंगी। तो इस तरह से आप कद्दूकस कर लें। ये देखिए, लंबे लंबे हमें लच्छे चाहिए। ये देखिए, तो इस प्रोसेस में लगभग पाँच मिनट लग जाएंगे। मसाले रोस्ट करने में सिर्फ तीन मिनट लगे, इसे पाँच मिनट यानी दस मिनट के अंदर फ्रेंड्स ये अचार बनके रेडी हो जाता है। तो इसी तरह से मैंने इसे कद्दूकस कर लिया है। तो आधा किलो कैरी ली थी फ्रेंड्स, उसके हिसाब से ही मैं मसाले भी आपको बता रही हूँ। तो इसे कद्दूकस कर लिया है। अब ये जो हरी मिर्ची है, ये इसे भी हम कट कर लेंगे। इसे छोटे बड़े जैसे टुकड़े में आपको पसंद है उस हिसाब से आप कट कर ले। तो मैंने एक हरी मिर्च के तीन से चार टुकड़े कर लिए हैं और इसे भी साइड में रख लेते हैं। और ये जो मसाला है ये ठंडा हो चुका है। ठंडा होने के बाद ही आपको पीसना है, इस बात का ध्यान रखें। इसे मैं पल्स मोड पे पीस लेती हूँ। इसका टेक्सचर हमें दरदरा ही रखना है, बिल्कुल भी इसे पाउडर नहीं बना देना है। ये देखिए, इस तरह से दरदरा टेक्सचर ही रखना है, इसे पल्स मोड पे ही आपको पीसना है। ये जो मसाला है इसमें कुछ और इंग्रेडिएंट पड़ेंगे, जैसे आधा टेबलस्पून इसमें डालूंगी कलौंजी, जो बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ा देती है फ्रेंड्स अचार का। साथ ही मैं टू टेबलस्पून इसमें डालूंगी कश्मीरी लाल मिर्च, जो कम तीखी होती है और बहुत अच्छा कलर देती है। वैसे मिर्च की क्वांटिटी आप थोड़ा सा कम या ज़्यादा आपके हिसाब से कर सकते हैं। आप अगर ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो थोड़ा सा और बढ़ा भी सकते हैं। इसी के साथ आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे। एक चौथाई चम्मच के करीब हींग ज़रूर डालें फ्रेंड्स, इससे भी अचार बहुत टेस्टी बन जाता है। और इसको प्रिजर्व करने के लिए हम इसमें डालेंगे नमक। नमक अच्छी तरह से हमें डालना है, तो मैं यहाँ टू टेबल स्पून अभी नमक डाल रही हूँ, अगर लगे तो हम थोड़ा सा ज़्यादा भी इसे बढ़ा सकते हैं क्योंकि ये ही प्रिजर्वेटिव का काम करेगा फ्रेंड्स हमारे अचार को साल भर स्टोर करने के लिए। तो यहाँ टू टेबल स्पून मैंने डाल दिया है नमक, अब इसको मिक्स कर लेंगे और ये हमारा जो अचार का पाउडर है वो बनके रेडी है। अब एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे ताकि हमें मिक्सिंग करने में आसानी हो और इसमें कद्दूकस किया हुआ ये कैरी ऐड कर लेंगे। मसाला ये जो हमने बनाया है, इसे एक महीने के लिए आप एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको इंस्टेंट अचार खाना है, बस इसको स्प्रिंकल करिए और इन्जॉय करिए। अब हम इसमें डाल देंगे फ्रेंड्स कटी हुई हरी मिर्च। ये काफ़ी तीखी हरी मिर्च मैंने ली है, मुझे तीखा खाना पसंद है। और ये जो मसाला हमने बनाया था, वो पूरा का पूरा ही इसमें ऐड कर लेंगे। ये देखिए। अब क्या करना है, अब इसे मिक्स करना है। बहुत ही आसान ये अचार की रेसिपी है फ्रेंड्स और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हमें इसमें से पानी छूटने का वेट करना है, यानी कि आज दोपहर में मैं बना रही हूँ तो कल दोपहर तक इसे कवर करके मैं रखूँगी ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए, ताकि इसका पानी अच्छी तरह से छूट जाए। अगर आप इसे इंस्टेंट खाना चाहते हैं, तुरंत खाना चाहते हैं, टाइम नहीं है, तो एक घंटे के बाद जो आगे की प्रोसीजर है वो कर सकते हैं। तो यहाँ मेरे पास वो टाइम था, तो अगले दिन फ्रेंड्स इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। तो काफ़ी पानी इसका छूट चुका है, नरम भी पड़ चुकी है फ्रेंड्स ये। तो चलिए इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं और अब इसमें हम ऑयल डालेंगे। अगर आपके पास टाइम नहीं है, एक घंटे के बाद आप ये जो प्रोसीजर अभी बता रही हूँ वो आप कर सकते हैं। इसके लिए एक कढ़ाई रख लिया है और आधा कप यानी 125 ml मैंने यहाँ ऑयल ले लिया है। ऑयल आप कोई भी ले सकते हैं जो भी आप खाते हो। मैंने यहाँ ग्राउंडनट ऑयल लिया है, आप सनफ्लावर ऑयल भी ले सकते हैं, आप सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी आप खाते हो वो तेल आप यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह से गर्म होने देते हैं और बाद में आप गैस को ऑफ कर ले और इसे कम्प्लीटली ठंडा होने दे। पूरा ठंडा जब ऑयल हो जाए हम इसे ऐड कर लेंगे हमारे अचार में। ये देखिए इस तरह से। तेल की क्वांटिटी आप थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं फ्रेंड्स, डेढ़ सौ एम एल तक का तेल आप ले सकते हैं। इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स, बिलीव मी। इसे अच्छी तरह से आपको मिक्स करना है। और ये देखिए हमारा जो अचार है फ्रेंड्स बनके रेडी है। इंस्टेंट अचार अगर आप तुरंत खाना चाहते हैं तो एक घंटे के बाद आप ऑयल डाल दें और इसे एंजॉय कर ले, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। बट टाइम है तो एक बार उसका पानी छूटने दे और उसके बाद आप ऑयल डालेंगे तो और भी अच्छा ये बनेगा और पूरे साल टिकेगा। तो हमारा जो अचार है वो रेडी है फ्रेंड्स। इसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है कश्मीरी लाल मिर्च के वजह से।
अब चलिए इसे स्टोर करने के लिए कांच की बोतल का यूज़ करें, इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। इसे अच्छी तरह से स्टरलाइज कर लिया है, यानी गर्म पानी में वॉश करके धूप में सुखाना ज़रूरी है बॉटल को। और उसके बाद जब पूरा सूख जाए बोतल तभी आपको इसमें अचार भरना है, यानी पानी की एक भी बूंद नहीं होनी चाहिए जब भी भी आप स्टोर करें अचार को। सारा तेल सब कुछ डाल दिया है और इसके बाद आप अचार को चम्मच से इस तरह से दबा दें। ये देखिए, ये सारी टिप्स आपको याद रखनी होगी। ये इसलिए करना है ताकि ऑयल ऊपर तक आ जाए और हमारा अचार ख़राब ना हो। और दूसरी बात कि आप टिश्यू पेपर ले लें और अचार जो भी बोतल के साइड में लगा हो, यानी तेल के ऊपर जो भी अचार लगा है बोतल के साइड्स में, उसे आप टिश्यू पेपर से पोंछ लें। इस पर फंगस लगने के चांसेस हो जाते हैं और जितना हो सके उतना अचार को दबाएँ ताकि ऊपर ऑयल की लेयर आ जाए और बोतल को भी अच्छी तरह से साफ ही रखें फ्रेंड्स। इसके बाद एक और चीज़ का ध्यान देना है, जब भी आप अचार निकालें खाने के लिए तो साफ़ सूखी चम्मच का ही यूज़ करें। और ये देखिए कितना टेस्टी टेम्पटिंग हमारा ये जो अचार है कद्दूकस करके एकदम डिफरेंट स्टाइल में बनके रेडी है। और अचार आप खाने के लिए निकाल लें इस तरह से साफ़ चम्मच से और बाद में उसी चम्मच से आप इस तरह से दबा लें ताकि ऑयल का लेयर ऊपर आ जाए और हमारा अचार ख़राब ना हो, पूरे साल भर तक टिका रहे। तो ये छोटी-छोटी बातों का ध्यान अगर आप रखेंगे तो आपका अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, पूरी साल ये अच्छी तरह से चलने वाला है। और ये टिश्यू पेपर से भी ज़रूर साफ़ कर लें, इसे एयर टाइट बोतल में ही बंद करें। तो फ्रेंड्स हमारा अचार बनके रेडी है। लग रहा है ना एकदम टेम्पटिंग, सच बताना मुंह में पानी आया कि नहीं। ये अचार साल भर तक के लिए भी ख़राब नहीं होने वाला है, चलने वाला है और इतना ज़्यादा टेस्टी बनेगा कि आप इसे हर साल बनाना प्रेफर करोगे। अगर आप इसे एक घंटे के अंदर ऑयल डाल के बना रहे हैं फिर आप इसे जल्दी से ख़त्म कर लीजिएगा क्योंकि बाद में वो ज़्यादा टिकेगा नहीं। साल भर के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो जैसे मैंने आपको बताया उस हिसाब से आप करेंगे तो साल भर तक के लिए भी ख़राब नहीं होगा। फ्रेंड्स आगे आप कौन सी अचार की रेसिपी या कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं मेरे चैनल पे, उसके लिए भी आप लिख के भेज सकते हैं। और ये भी बताइएगा कैसी लगी आपको ये डिफरेंट स्टाइल अचार की रेसिपी। तब तक के लिए फ्रेंड्स लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.